Hello family, Kanha Kali food blog में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हमारे यहाँ एक छोटी सी पूजा थी जिसमें हमने panjiri और Charan Amrit को बनाया था। तो हमें लगा क्यों ना हम आपके, आप सबके साथ भी इस प्रसाद भोग की रेसिपी को शेयर करें। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो का मैसेज आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इस भगवान के प्रसाद की रेसिपी को। तो सबसे पहले हम बनाएंगे चरणामृत। तो इसके लिए हम ले लेंगे एक साफ कढ़ाई और इसमें हम डालेंगे दही। तो हमने यहाँ पर दही की क्वांटिटी 250 ग्राम रखी है, यानी पाव भर। तो दही आपकी ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए। फिर हम यहीं पे लेंगे दूध। तो ये हमारा कच्चा दूध है, हमने इसको बॉयल नहीं किया है। बहुत लोग चरणामृत बनाते हैं तो दूध बॉयल करके बनाते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर कच्चे दूध का इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पर हमने दूध 500 ग्राम लिया है, यानी आधा लीटर। फिर हम यहाँ पर दूध और दही को ऐसे आपस में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर दूध और दही को हमने आपस में अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे तीन से चार बड़े चम्मच मिश्री। तो हमने यहाँ पर मिश्री को क्रश करके इनको बिल्कुल बारीक कर लिया है। आप चाहें तो चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और मिश्री डाल के हम इनको ऐसे थोड़ा सा मिला देंगे आपस में। मिश्री को हमने दूध दही के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अब यहाँ पर हम डालेंगे दो बड़े चम्मच शहद। शहद से चरणामृत में एक अलग ही टेस्ट आता है और इससे चरणामृत की मिठास भी बढ़ती है। तो यहाँ पर शहद को भी हम थोड़ा सा ऐसे मिक्स कर देंगे। तो अब इसमें हम डाल देंगे एक बड़े चम्मच घी। घी डालने के बाद हम इसे मिक्स कर देंगे। तो घी तो इसमें अच्छी तरह से मिक्स नहीं होगी क्योंकि चरणामृत जो है वो ठंडा है, तो फिर भी हम ऐसे थोड़ा सा इसमें मिक्स कर देंगे। तो अब हम चरणामृत में सबसे महत्वपूर्ण चीज़ डालेंगे, तुलसी की पत्ती। तुलसी की पत्ती के बिना भगवान भोग को लगाना स्वीकार नहीं करते हैं, तो इसलिए हम चरणामृत हो या panjiri हो, हम तुलसी की पत्ती ज़रूर डालते हैं। तो तुलसी की पत्ती को आप ऐसे उंगलियों की मदद से तोड़ें, इसमें नाखून या चाकू का इस्तेमाल ना करें क्योंकि तुलसी की पत्ती को चाकू या नाखून से काटना दोष माना जाता है। तो तुलसी की पत्ती डाल के हम इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और आप देख सकते हैं कि चरणामृत हमारा बनके बिल्कुल तैयार है।
तो चरणामृत यहाँ पे बनके हमारा बिल्कुल है तैयार। अब इसे हम एक साइड में रख देंगे और अब हम बनाएंगे panjiri. तो हमारी Charan Amrit ki recipe आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार देना और साथ में सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो चलिए बनाते हैं panjiri. Panjiri बनाने के लिए हम लेंगे कढ़ाई और उसे गैस पे रख के अच्छी तरह से गरम कर लेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, हम यहाँ पर सूजी की panjiri बना रहे हैं। बहुत लोग आटे की panjiri भी बनाते हैं। तो कढ़ाई हमारी यहाँ पे अच्छे से गर्म हो गई है। अब इसमें हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच घी। घी को हम अच्छी तरह से गरम कर लेंगे। घी के गर्म हो जाने के बाद कलछी की मदद से घी को हम ऐसे चारों तरफ अच्छी तरह से फैला देंगे। तो अब यहाँ पर घी हमारी बिल्कुल अच्छी तरह से गर्म हो गई है। अब इसमें हम डाल देंगे सूजी। तो हमने यहाँ पर डेढ़ कप सूजी लिया हुआ है और अब इसे हम चलाते हुए ऐसे अच्छे से भून लेंगे। तो हम इसे बराबर चलाते रहेंगे क्योंकि सूजी जो है वो बहुत जल्दी से तले में लग के जलने लगती है। तो अब यहाँ पर हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो पर रखेंगे और 10 से 12 मिनट तक सूजी को ऐसे बराबर चलाते हुए हम अच्छी तरह से भून लेंगे जब तक कि इसमें से एक सोंधी सी खुशबू ना आने लगे। तो आप देख सकते हैं कि सूजी हमारी काफ़ी हद तक भुन चुकी है और इसमें से एक सोंधी सोंधी सी खुशबू भी आ रही है। लेकिन अभी हम इसे एक से दो मिनट के लिए और ऐसे बराबर चलाते हुए भूनेंगे। अब यहाँ पर सूजी हमारी बिल्कुल अच्छी तरह से भुन चुकी है। अब इसमें हम कुछ डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पर हमने लिया है तीन से चार बादाम बारीक कटा हुआ, पाँच से छः मखाने ऐसे अच्छी तरह से तोड़ के, फिर हमने लिया है तीन से चार पिस्ता और छः से सात काजू। तो इन सब ड्राई फ्रूट्स को हमने बारीक कट करके सूजी में मिक्स कर दिया है। तो अब हम ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद भी इसे चार से पाँच मिनट तक और अच्छी तरह से भून लेंगे ताकि इन ड्राई फ्रूट्स में भी एक अच्छा सा क्रंचीपन आ जाए। तो अब हम यहीं पर साथ में डाल देंगे डेसिकेटेड कोकोनट यानी नारियल का बुरादा और इसे भी डालकर हम इन सब के साथ थोड़ा सा भून लेंगे ताकि इसमें भी थोड़ा सा सोंधापन आ जाए। तो अगर आपके पास नारियल का बुरादा नहीं है तो सूखी गरी हो तो आप उसे बारीक कट करके डाल दें, नहीं तो कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं सूजी और मखाने हमारे अच्छी तरह से भुन चुके हैं। मखाने को ऐसे हल्का सा मसलने पर ही ये बिल्कुल टूट जा रहे हैं।
आप देख सकते हैं हमने जो इसमें डेसिकेटेड कोकोनट डाला हुआ है वो भी सूजी के साथ बिल्कुल अच्छी तरह से भुन चुका है। तो अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अभी इसे हम लगातार कम से कम एक से दो मिनट तक ऐसे चलाते रहेंगे, क्योंकि कढ़ाई अभी हमारी बहुत ज़्यादा गर्म है तो सूजी हमारी नीचे से लग सकती है। तो अब यहाँ पर सूजी और कढ़ाई हमारी काफ़ी हद तक ठंडी हो गई है। अगर आप गरम कढ़ाई में या गरम सूजी के साथ चीनी को डाल देंगे तो चीनी मेल्ट होना शुरू हो जाएगी। तो इसलिए अब हम यहाँ पर डाल देंगे चार से पाँच चम्मच चीनी। तो चीनी जितना आपको मीठा panjiri पसंद हो आप उस हिसाब से रखें। तो यहाँ पर हमने चीनी को डाल दिया है। तो अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो चलिए अब इसे हम किसी बर्तन में खाली कर लेंगे। यहाँ पर सूजी की panjiri हमारी बनके बिल्कुल है तैयार। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी तुलसी की पत्ती, जिसके बिना भगवान जी का ये प्रसाद अधूरा माना जाता है। अगर हमारी panjiri और Charan Amrit ki recipe आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारी video के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और अपने खूब ढेर सारे फ्रेंडों के साथ हमारी video को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।